और दोस्तों किया हाल चाल है आज की इस फीडियो मा आपको बाताऊंगा How to Reset Privacy Protection Password प्राइबेट एलबाम, एब लोग एब हाइट के लिए अपने जो प्राइबेसी पासवाट सेट किये थे उसे रिसेट कैसे करें दोस्तों अब दो तरीके से इस पासवाट को रिसेट कर सकते हैं नमर वान, साउमी अकाउंट अगर आपने प्राइबेसी पासवाट के साथ MI अकाउन एड करके राखे हैं तो उस MI अकाउन के जरिए पासवाट रिकूबर कर सकते हैं यहां forget pattern पे टैप करेंगे इसके बाद MI account का password एंटर करिए अगर आप इसका भी password भूल चुक है तो पहले forget password पे क्लिक करके MI account का password सेट कर लीजिए इधर MI account का password एंटर करने के बाद OK करिए इसके बाद privacy production के लिए एक नया pattern सेट कर सकते है अगर आपके फोन में privacy production के साथ MI account एड नहीं किया हुआ है तो फैक्टी डिसेट किया भी ना इसका password रिसेट नहीं कर सकते और फैक्टी डिसेट करने से आपके फोन में जितने साथे photo, video, important file है सब कुछ format हो जाएगा अगर आप फैक्टी डिसेट के लिए इंट्रेस्टेड हो तो पहले आपके फोन से जो भी important data है ओ बैक आप ले लिजिए या तो pen time में transfer कर लेना उसके बाद forgot pattern पे tap करके reset में जाना है next erase all data पर क्लिक करिए फोन फोर्मेट करने से पहले lock skin का password enter करना होता है इसके बाद आपसे पूछा जाएगा backup item first next factor reset पे क्लिक करिए उसके बाद आपको सोचित किया जाएगा कि आपका phone format होने जा रहा है या 10 सेकंड का timer खतम होते ही next दबाना है आपसे दूबड़ा पूछा जाएगा कि आपने सबी डेडर का backup लिया है इसके बाद 10 सेकंड का timer खतम होते ही OK कर देना फिर आपका device reset होना शुरू हो जाएगा दोस्तो device साल होने के बाद आप आपने सबसे privacy password शेट कर पाएगे लेकिन जो photo, video और important file हाइड किया हुआ था वो सब delete हो जाएगे तो दोस्तो उम्मीद करते हों कि ए वीडियो आपके लिए बहुत धेलफुल धाँ तो इस वीडियो को लाइक करके हमना चैलेंज सबसेब करना ना भूलें